Hi friends, cookwithnishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट कटहल के कोफ्ते। ये बहुत ही यम्मी होते हैं और बहुत ही जल्दी बन के तैयार भी हो जाते हैं। जैसे कि आप जान रहे हैं कि ये कटहल का सीज़न है, ये इजीली मिल भी जाते हैं। तो चलिए आइए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कुकर ले लिया है। कुकर में हम डालेंगे कटहल। मैंने 500 ग्राम कटहल लिया है। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ तीन आलू। आपको अगर आलू न पसंद हो तो आप स्किप कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे आलू ऐड कर रही हूँ। फिर इसके बाद हम लेंगे एक कप पानी और फिर इसके बाद हम अपने कुकर के ढक्कन को बंद कर देंगे और कम से कम इसमें पाँच सीटी आने देंगे। तो चलिए हम इसे गैस पे रख देते हैं। फिर जब तक इसमें सीटी आती है हम मसाला पीस लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ प्याज। मैंने एक प्याज ले लिया है। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ हरी मिर्च और सात से आठ लहसुन की कलियाँ। पहले हम हरी मिर्च की डंठल को निकाल देंगे। फिर इसमें हम हरी मिर्च, लहसुन और अदरक डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से हम ग्रेट कर लेंगे। थोड़ा सा मैं यहाँ पे जीरा भी ऐड कर रही हूँ। फिर इसे हम ग्रेट कर लेते हैं। तो देखिए इसे मैं दरदरा ही पीसना है, बिना पानी डाले। मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है। ये रेडी है पीस के। इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। फिर इसी ग्राइंडिंग जार में हम टमाटर पीस लेंगे। दोनों चीज़ें अलग-अलग पीसने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए हमारा टमाटर भी पीस के एकदम अच्छे से रेडी है। हम इसे भी एक बाउल में निकाल लेते हैं। फिर चलिए हमारे कुकर ने सीटी लेना शुरू कर दिया है। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें लगभग पाँच सीटी आ चुकी है। अब इसके बाद हम इसे अपने आप ही ठंडा होने देंगे जब तक इसका प्रेशर अच्छी तरीके से रिलीफ नहीं होता। तो देखिए ये ठंडा हो चुका है और मैं आपको चेक करा देती हूँ कि हमारी कटहल भी एकदम अच्छे से पक चुके हैं और जो आलू है वो भी एकदम अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम एक बाउल में निकाल के मैशर की मदद से अच्छे से मैश कर देंगे। तो देखिए लगभग मैंने इसे अच्छी तरीके से मैश कर लिया है और ये अच्छे से मैश हो चुका है। तो अब इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ हल्दी। तो हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। फिर इसके बाद हम टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे लेंगे नमक। नमक डालने के बाद हम इसमें डालेंगे मिर्च पाउडर। आपको जितना तीखा पसंद है उतना तीखा आप डाल सकते हैं। तो चलिए मिर्च पाउडर के बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ धनिया पाउडर।
फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी अजवाइन। अजवाइन को हम अच्छे से क्रश करके डालेंगे। देखिए इसे मैंने क्रश कर लिया है। इसके बाद मैं ले रही हूँ यहाँ पे तीन चम्मच बेसन, मैंने एकदम भर के चम्मच लिया है। फिर अब हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरीके से हाथ की मदद से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। अगर आपको ये गीला लगता है तो आप इसमें और बेसन ऐड कर सकते हैं, पर मुझे ये ठीक लग रहा है। तो मैंने हाथ पे हल्का सा तेल लगा लिया है। फिर हम इसके गोले बनाएंगे। तो देखिए इसी तरीके से हम अपने सारे कोफ्ते को अच्छे से बॉल्स बना लेंगे। लगभग हमारी सारी बॉल्स रेडी हैं। तो मैंने तेल रख दिया है। अब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हमने जो बॉल्स बना के रखी हैं कोफ्ते की, उसे हम इसमें ऐड करेंगे और मीडियम हाई फ्लेम पे हम इसे पहले एक तरफ अच्छे से फ्राई होने देंगे। फिर फॉक की मदद से मैं इसे थोड़ा-थोड़ा सा वो कर लूँगी कि बिल्कुल भी नीचे से जले ना, तो हम इसे अच्छे से पलट लेते हैं। अब इस स्टेज पे हम अपने फ्लेम को स्लो कर देंगे और कम से कम दो से ढाई मिनट इसे दूसरी तरफ भी अच्छे से ब्राउन होने देंगे, यानी कि फ्राई होने देंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं ये अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। अब इसी तरह से मैं एक से डेढ़ मिनट इसे और थोड़ा सा फ्राई करूँगी ताकि ये क्रिस्पी हो जाएं। जैसे कि आप देख रहे हैं ये कितने अच्छे लग रहे हैं। अब इस स्टेज पे हम इन्हें थोड़ा सा फ्राई करने के बाद इन्हें निकाल लेंगे तेल से बाहर। तो चलिए ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं। आप चाहें तो इसे ऐसे चाय से भी ले सकते हैं या हल्की फुल्की भूख में नाश्ते के तौर पे भी ले सकते हैं। तो देखिए हमारे कोफ्ते रेडी हैं। अब हम सब्जी बनाने के लिए चलेंगे। उससे पहले जो बचे हुए हैं हम उसे भी डाल के अच्छी तरीके से इसे फ्राई कर लेंगे और इन्हें भी हम निकाल लेते हैं। तो देखिए लगभग मेरे सारे कोफ्ते तैयार हैं। तो हम सब्जी बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, इसमें हम तेल ऐड करेंगे। फिर इसके बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ दो से तीन तेज़पत्ते। इसके बाद मैं ले रही हूँ दालचीनी और फिर इसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी काली वाली बड़ी इलायची। इसका मुंह मैंने खोल दिया है ताकि इसका स्वाद हमारे सब्जी में खिल के आए। फिर इसके बाद मैं ले रही हूँ जीरा। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे। तो जो मैंने प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट तैयार किया था उसे हम इसमें ऐड करेंगे। ध्यान रखेंगे फ्लेम को स्लो रखें कि हमारे एक भी मसाले जले ना। तो देखिए हमारा जो प्याज की ग्रेवी हमने इसमें डाली थी वो लाइट ब्राउन हो गई है। इसके बाद हमने जो टमाटर की ग्रेवी बना के रखी है उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी हम अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। फिर मैं यहाँ पे लूँगी हल्दी पाउडर, फिर इसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी धनिया पाउडर। फिर इसके बाद हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ही लेंगे मिर्च पाउडर। तो अब इसके बाद मैं ले रही हूँ गरम मसाला, इसे भी हम इसमें ऐड करेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम लेंगे नमक। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और मीडियम हाई फ्लेम पे पहले हम इसे मिक्स करेंगे। इसके बाद हम अपने फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे और सारे मसाले को अच्छे से पका लेंगे। एक से डेढ़ मिनट बाद लगभग हमारे सारे मसाले अच्छी तरीके से पक चुके हैं। तो इसके बाद अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे डेढ़ कप पानी लूँगी, आपको जितना पसंद हो आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। फिर इसके बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद हम इसे कम से कम पाँच मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे। तो मैं इसे मीडियम हाई फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देती हूँ। हम इसे कवर कर देते हैं। पाँच मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। देखिए हमारी सब्ज़ी कितने अच्छे से बॉईल हो रही है। जो कोफ्ते के बॉल्स हमने बनाए हैं, इसी स्टेज पे हम एक एक करके सारे बॉल्स इसमें डाल देंगे और कम से कम एक मिनट तक हम इसे कवर करके अच्छे से पकाएंगे ताकि जो भी ग्रेवी जूसीस है ये अच्छे से अपने अंदर ऑब्जॉर्ब कर लें। तो चलिए हम इसे मिक्स करके एक मिनट तक इसे मीडियम हाई फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देते हैं। एक मिनट कंप्लीट हो चुका है। आप देख रहे हैं इसमें अच्छे से बॉईल आ रहा है और हमारे बॉल्स अच्छे से फूल चुके हैं और हमारी ग्रेवी भी थिक हो चुकी है। इसका मतलब ये रेडी है। मैं इसे अब ढक के एक से दो मिनट के लिए छोड़ दूंगी। फिर इसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। फ्लेम को अपने मैंने बंद कर दिया है। इसे हम सर्व करने के लिए ले चलते हैं। अगर आप लोगों को हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई रेसिपी के साथ। बाय।